आज के मेरा गरेली नुसका यानी होम रेमेडी है नसो की ब्लोकेज पे यह एक देसी फॉर्मूला है इसके 100% रिजल्ट है यानी 100% एफेक्टिव है और अचू की लाज है इसलिए वीडियो शुरू से अन तक देखिए और ध्यान से देखिए आज कर लोगों का खान पान इतना बिगड़ गया है कि इसके कारण वो किसी न किसी बिमारी की चपेड में है इन में से एक समस्या है नस्ब लोकेज की यो जुवाओं में काफी देखने को मिल रही है हाला कि इसका एक कारण काफियत तक परदूशन है पहले जहाएं समस्या साथ से सतर की उमर में दिखाई देती थी वहीं आज कर लोग 30 से 35 की उमर में ही समस्या को जेल रही है नस्ब लोकेज होने पर दमनी रोग परिद्धिय धमनी रोग लकवा हार्ट अटेक का खतरा बढ़ जाता है ऐसे में जरूरी है इस समस्या को समय रहते दूर किया जाए आज की वीडियो बहुती हेलफफुल होने वाली है वर बहुती जरूरी है आज कल के टाइम में नस्ब लोकेज की समस्या को लेकर इसलिए वीडियो पूरी देखे स्किप बल्कुल मत कीजिए जब भी आपको 100% रिजल्ट मिलेंगे अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हैपफुल लगे प्लीज प्लीज डू लाइक शेर एंट सबसक्राइब माई चैनल बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले जिससे मेरी नेक्स्ट वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिले बैल आइकन को प्रेस करके उसे ओल पर ले आईए जिससे आपको हर एक वीडियो की notification मिलेगी और comment box में मुझे comment करके जूरू बताईए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लग रही है और future में किन topics पर आप वीडियो देखना चाहते हैं उन्ही topics पर मैं अच्छी से अच्छी helpful वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगी प्लीज अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जूर किया कीजे जिससे मुझे motivation मिलता है और चैनल पर आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो देरना करते हैं स्टार्ट करते हैं कैसे हैं आप सब आई होप आप सब स्फस्थ होंगे, सेफ होंगे और मजे में होंगे तर्च के हनुसार करीब 40-60% लोगों की धमनिया कमजोर हैं वहीं 20% में इलाओं को गर्बा अवस्था के बाद यह परिशानी होती है इसकी पैचान सई समय पर नहीं हो पाती जिसका असर वेरिकोजवेंस के रूप में माना जाता है दरसल बुरे कॉलिस्ट्रोल की मातरा बढ़ने से नसों में खून का परवा यानि ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाता जिससे पैरों में सूजन, नसों की गुच्छे बनने शुरू हो जाते हैं जो बाद में ब्लोकेज का रूप ले लेते हैं ब्लोक नसों को खोल ले के लिए सर्जरी वे दवाओं का सारा लिया जाता है जो काफी महंगा इलाज है वहीं इस बात की गारंटी भी नहीं होती इससे आपकी सारी समस्यें खतम हो जाएंगी ऐसी स्थिती में आप किचन में मौजूद चीजों से ही नसों का इलाज यानि नसे खोल सकते हैं आज मैं आपको ऐसी हो मरे बड़ी बताने जा रही हूँ इसके लिए आपको जो जो समगरी चाहिए उसे आप ध्यान से नोट कर लीजे एक ग्राम दालजीनी इसके लिए आप सारी समगरी को मिक्सर में डाल कर एक दम समूद पेस्ट बना ले पिसेवे मिशरन को एक समान दस हिसों में बाट लीजिए एक पन्नी में अलग-लग पैक कर लीजिए अब यह मिशरन इस्तिमाल करने के लिए बिल्कुल रेडी है रोजाना खाली पेट इसमेशरन की एक बुढिया यानि एक पाउच को आप हलके गुन-गुने पानी के साथ लगातार दस दिन तक ले ध्यान रखें दमा खाने के आदे घंटे तक किसी भी जीच का सेवन ना करें चाय तो बिल्कुल ना पिए नाशता भी दो से दीन घंटे तक ही करें नियमित रूप से इसका सेवन करने पर आप खुद फर्क मैसूस करेंगी कि आपकी नसों की ब्लोकेज की समस्या दूर हो गई है लेकिन मैं यह जरूर कहूंगी यह आपको जादा नसों की ब्लोकेज की समस्या है तो डोक्टर से कंसल्ट करना ना बूले प्रोजाना इस मिशिरन को लेने से ब्लोक नसे खुल जाएंगी जिससे दिल के रोग के साथ साथ लकवे का खत्रा भी हट जाएगा दिल के रोग और लकवे से व्यक्ति की जान भी जा सकती है ऐसे में बेतर तो यह है कि हम अपना काल कोलिस्ट्रोल कंट्रोल में लखें कोलिस्ट्रोल कंट्रोल में रखेंगे तो हमें हाई बीपी की लकवे की या हर्ट की प्रोब्लम कोई भी नहीं होगी ध्यान रखे यह नुस्का, सिर्फ यह एक नुस्का है जरूरी नहीं कि हर किसी को फायदा पहुंचाए इसलिए इससे लेने से पहले आप डोक्टर को जरूर चेक अप करवाएं डोक्टर की सला जरूर लें अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हल्फ लगी हो, पसंद आई हो प्लीज प्लीज लाइक जरूर की कर दिया कीजिए इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और बैल आइकन को प्रेस करना बिलकुल ना भूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फर वोचिंग चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिया कीजिए लव यू अल